हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम सिंपल सी recipe लेके आई हूँ। आप हमेशा अपने घरों में ये recipe बनाते होंगे, लेकिन आज मैं जो recipe लेके आई हूँ बनाने का तरीका डिफरेंट है, अलग है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़ोरदार और बनाना इजी। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। आज हम इस recipe को गेहूं के आटे से बनाएंगे। उसके लिए एक कप गेहूं का आटा लेना है और इसमें डाल देना है सूजी। तो सूजी कितना लेंगे, एक कप में एक चौथाई कप सूजी डालना है। यदि आपके पास बारीक सूजी है तो बारीक सूजी ले लें, नहीं तो नॉर्मल जो सूजी रहता है वही लें। अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच तेल। तेल डालने से थोड़ा सा इसमें मोयन में खस्तापन आता है डालने से। नमक डाल देंगे, आधा चम्मच कच्चा जीरा। अब इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, हल्का सा पीलापन आए बस उतना ही डालना है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती, एक चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा सा इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यदि आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप इसे ग्रेटर से ग्रेट करके भी ले सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं, यदि आपको पसंद नहीं है तो आप बिना लहसुन का भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। अब देखिए सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें पानी डाल के सख्त डो लगा लेना है, गीला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जितना हम लोग कचौरी बनाते हैं उतना सख्त रखना है। अब एकदम सख्त आटा हमने लगा के रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं, देखने से ही पता चल रहा है कि सख्त है। तो थोड़ा देर रेस्ट के लिए छोड़ देंगे कि इसमें जो हमने सूजी डाला है वो अच्छी तरह से फूल जाए और आटा भी फूल जाए। अब देखिए हमने थोड़ी देर के लिए रखा था, अच्छी तरह से आटा फूल चुका है। अब मीडियम साइज़ का लोई बनाएंगे, छोटा ही साइज़ का बनाना है, मीडियम नहीं बनाना है। अब इस लोई को किस तरह से बेलेंगे, पतले में लंबा बेल लेना है इस तरह से। अब हमने लोई को थोड़ा सा मोटा ही बेला है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है। पतला बिल्कुल भी नहीं बेलना है। यदि आप पतला बेलेंगे तो आपका ये कचौरी फूलेगा नहीं। आप क्या करेंगे, इस तरह से नाइफ से साइड का कट कर देंगे और जो कटा हुआ एक्स्ट्रा पार्ट है फिर से लोई बना के बेल लेंगे। बस इस तरह से रेक्टेंगल में कट करना है। अब इस तरह से हमने दो टुकड़ों में कट कर लिया। अब क्या करना है, ग्रेटर लेना है। ग्रेटर से इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे। डिज़ाइन बनाना पूरी तरह ऑप्शनल है, देखने में सुंदर लगेगा इसीलिए बना रहे हैं। और इसीलिए हमने कहा था थोड़ा मोटा ही बेलना है, क्योंकि यदि आप पतला बेलेंगे तो प्रेस करेंगे तो और ज़्यादा पतला हो जाएगा। अब देखिए इस तरह का डिज़ाइन बन गया है। तो बाकी का भी सेम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। यदि आपके पास ये मोटा वाला ग्रेटर है तो मोटा वाला भी ले सकते हैं, जो है आपके पास दोनों में से कोई सा भी ले लें। अब हमने एक बार में चार पूरी को बेल लिया है, तो बस अब इसे फ्राई करेंगे।
अब फ्राई करने का तरीका एकदम सिंपल है। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, जब तेल गरम हो जाएगा तो बस इस तरह से एक पीस डाल देना है। आप एक बार में दो पीस, तीन पीस, जितना मन हो उतना डाल लें। तरीका सेम है, सिर्फ बेलने का अलग है। इसी में बहुत ही सुंदर दिखता है, खासकर बच्चों को बहुत पसंद आता है। अब देखिए ये एकदम पूरी की तरह से फूल गया है। मोटा बेलेंगे तभी फूलेगा, यदि आप पतला बेलेंगे ना तो पापड़ी की तरह हो जाएगा। हमेशा ये बात का ध्यान रखना है। तो बस कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करेंगे। अभी अच्छी तरह से इसका कलर चेंज हो गया है तो अब इसे निकाल लेते हैं। बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब ये सारा मसाला पूरी बन के रेडी हो गया है। तो आप इसे सिंपल अचार के साथ या फिर चाय के साथ आसानी से खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और इसमें जो लहसुन हमने डाला है तो लहसुन का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। तो आप इस recipe को आसानी से बना सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बनाना भी ईजी है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।